जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करने वाले हैं जनरल नॉलेज के फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? ऑप्शंस हैं अमेजन, राइन, मिसिसिपी और नील। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी राइन। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? राइन नदी। क्वेश्चन नंबर टू, लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन हैं आपके सात वर्ष, पांच वर्ष, छह वर्ष या फिर चार वर्ष। तो दोस्तों लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष का होता है? तो लोकसभा का कार्यकाल होता है दोस्तों पांच वर्ष का। तो यहां पर ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number three, beating the retreat का संबंध किससे है? ऑप्शंस हैं महिला दिवस, गणतंत्र दिवस, थल सेना दिवस या फिर शहीद दिवस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों आपको बताना है। तो दोस्तों बीटिंग द रिट्रीट का जो संबंध होता है वो गणतंत्र दिवस से होता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का बी बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर चार है, किसकी स्मृति में तेरह फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों ऑप्शन हैं आपके रानी लक्ष्मीबाई, सरोजनी नायडू, कमला नेहरू या फिर इंदिरा गांधी। तो तेरह फरवरी को महिला दिवस जो है वो सरोजनी नायडू के स्मृति में मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी होगा, सरोजनी नायडू। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव, जनगणमन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में किस वर्ष अपनाया गया? ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास या फिर उन्नीस सौ पचास। तो जनगणमन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में दोस्तों अपनाया गया था उन्नीस सौ पचास में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचास। तो ये थे दोस्तों क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।